अब ये इसको इस पे ऐसे ले लेंगे इसके बाद हमने ये जैसे इसके बाद ये बुना हुआ है जैसे जो हमारे ये बुना हुआ है इसको ऐसे ही बुनेंगे अब ये देखे हमने ये धियान रखना है कि अब इस बार हमने कोई भी बढ़ाना नहीं है सिर्फ फ्रंट के में जो हम आएंगे तब यहां पर बढ़ाना होगा अब यहां यह बैक साइट जो हमने यहां से शुरू किया था यह देखे आठ फंदे यहां पर जो यह बुलना है इसको ऐसे ही बुलनेंगे यह देखे यह जो बढ़ाया था हमने फंदा यह बस लेंगे, यह दिखे हम इस बार फंदे बढ़ा नहीं रहे हैं, इसको ऐसे ही, यहां पे दो फंदे बढ़ा हुए हैं, इसको बस ऐसे ही बुदते जाएंगे, पूरी सा लाई, और जहां पे हमने डिजाइन बनाया हुआ है, इसको भी नहीं बढ़ाना है, इसको पूरी सा लाई हमने सीधे-सीधे बुन लेनी है, ऐसे बुन रहे थे हमको, इसको ऐसे करके बुन लेना है, सभी फंदों को, यह देखे हैं, यहां पर डिजाइन यह आ गया खंदों में, इसको भी हम ऐसे ही बुन लेंगे, यह देखे, हम इसमें आपको बना के देखाते हैं, तो अच्छे से समझ में आएगा, यह देखे, यहां पर जो है, यह देखे, फैंस, बीच में यह जो दो दो फंदे उल्टे थे, इसको उल्टा बुनना है, बाकी सभी फंदों को हमने सीधा बुनना है, ऐसे करके बुनते जाएंगे, यह देखे, यहां पर यह दो फंदा हमारा उल्टा आ गया है, इसको उल्टा बुननेंगे, इदा जेके, इदार बंदों को सीधा बुननेंगे, झाल पर गमारा बुनना है, झाल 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 तो यह दिखें चार पंदा हमारे दर आगें अब यह दिखिए फिर्णल्स यहां पर बेक साट से बुल रहे थे अब कर लिएर और यहां पर यहां पर यह दिखें ऐसे करके बुन लेना है इदर धागा एक पढ़ भी गया और यहां यह बुन जाएगा इदर तरफ हमने सारी फंदे बुन लेने हैं यह दिखें पांच पंदा यह बुन गया हमारे बीच का अब इसको भी बुन लेंगे और यहां धागा एक पंदा आगे बढ़ा लेंगे आगे करके अब फिर इतर बाके इस तर डिजाइन जैसे इसके बाते हमने बनाना है वैसे ही डीजाइन बुनेगे यह दिखेंद समय बंस यहां पर हमारे यह एक-इक पंदा बढ़ गया अब beat का हमने यह 5 फंदा यह बुन लिया इसके बाद इधर सबी फंदों को हमने जएसा आशार सको वैसे हम बुन लेंगे ऐसे करके इसको बुनते जाना है यह दिखे हैं हम डिजाइन के एंड तक आ गए है यह दिखे हैं अब यहां पर हमारा यह दो फंदा उल्टा है यह इधर के फंदे हैं इनको भी बुनना है हमें तो इधर यह दो फंदा उल्टा बुनलेंगे अब यहां से फंदा हमारा फिर से यह पूरी फिर से शुरू हो गई त मुइन फिर से इस बार फंदे बढ़ाने हैं एक बार हमने नहीं बढ़ाया था इस बीच में फंदे बढ़ाये थे अब इस बार हमने फिर से ये बुना हुआ है इसको बुन लेंगे और फिर धागा आगे करेंगे और यहां हमने फंदे बढ़ाने है यह देखें ऐसे करके यह दो फंदा हुगया अब धागा करेंगे एक फंदा यहां बढ़ा लिया यह दो फंदे बढ़े है अब दो फंदा फिर से बढ़ाना है यहीं पर हर बर बढ़ाना है इसको यहाँ पर उल्टा फंदा दो फंदा बुनेंगे यहाँ पर यह देखे जैसे हमने यह बुना हुआ है ऐसे करके फंदें यहाँ पर बढ़तेगा है दो फंदा यह बीच का है बाकी यह देजाइन इधर साइड में बना हुए यह बैक साइट का है और यह देखे यह फ्रंट साइट का है यह ऐसे करके एक एक फंदा हमारा यहाँ पर यह देखे बढ़ता गया है यहाँ पर ऐसे करके यह बुनना है जिस तरी के समय बनाया है इसे ही बस बुनते चाहिए इसमें यहाँ पर हर बार सलाई में बढ़ेगा ए इधर एक बार बढ़ाना है और अगली सलाई में हमने जैसे है वैसे ही बूलने ना है बढ़ाना नहीं है लेकिन यहां जब भी आएंगे हम तो यहां एक फंदा और यहां एक फंदा बढ़ाना है क्योंकि यहां पर एक एक फंदा ही बढ़ रहा है और इधर साइड में यहां यह दो दो फंदे यहां पर बढ़ रहा है यहां देखें दो फंदा बढ़ा यहां दो बढ़ा लेकिन यहां पर एक ही बढ़ रहा है तो इसलिए यहां पर हर सलाई में बढ़ाना है और डिजाइन भी कंप्लीट नहीं होगा दो सलाई में डिजाइन जैसे हमने फ्रंट से और बैक साइट से बुनते हैं दो सलाइबाद की डिजाइन बुनना होता है तो इस तरीके से यहां पर यह ऐसे बनेगा और यहां पर हर बार हमने एक एक फंदा यह बढ़ाते जाने है यह देखे फिंट्स यहां पर एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा ब बनाएंगे तो यह अठारी भी जाली होगी इसमें हमने सीधा सीधा ही बुना है फंदे ट्विस्ट नहीं किया है इसको इसमें सीधा ही बुनके आप दिखाएंगे यह देखे फंदा हमारा यह बढ़ते बढ़ते यहां पर यह 17 तक जालिया बन गई है यह देखे इधर से सफंदे बढ़े हुमें है पूरा सीधा बुनके यहां पर यह डिजाइन बुनना है जैसा डिजाइन है हमारा इसको ऐसे ही बनाते जाएंगे इसमें देखे फ्रेंट्स डिजाइन हमारा थोरण बन चुका है तो समझ में आ रहा है यह देखे चार फंदा बुनने के बाद में हम लेगे घंटाया था तीन फंदा उसके बाद यह फंदे हमने बनाए थे अब यहां पर हमने अब दो फंदा यह दो उल्टा बुन लिए ह हमने गैपिंग के लिए अब ये दो फंदा सिधा बूलेंगे उसके बाद ये तीन फंदा एक संद घटाएंगे इसके बाद ये बढ़ा हुआ फंदा इसको बूल लेंगे और यहां पर इसके अगल बगल में हमने एक एक फंदे बढ़ाने हैं अब बीच का ये जो फंदा है इसको भी बूल लेंगे बीच में तीन फंदा बूलना है उसके बाद में फिर से इसके अगल बगल में ये देखे हमने ये फंदे बढ़ान लेने हैं फिर दाग आगे करेंगे ये बढ़ा हुआ फंदा है इसको बूल लेंगे इसके बाद ये तीन घटा देंगे इसके बाद दो फंदा बचा हमारा ये बुरने के लिए अब ये दो फंदा हमारा उल्टा अगया है गया पहला इसको बुरनेंगे ये देखे फ्रेंट समीहा पर ये डिजाइन बुन के यहाँ पर आगा है यहाँ पर हमें एक फंदे बढ़ाने हैं जो के हमें हर सलाई में बढ़ाना है ये देखे दागा आगे करेंगे अब बाके इधर के फंदों को हम सिधा सिधा बुन लेंगे जैसा हम बुन रहे हैं ये देखे ऐसे करके सभी फंदों को ये देखे बुन लेना है ये सभी फंदों को हम ये सिधा बुन लेंगे अब फिर से हमने यहाँ पर एक फंदा बढ़ाना है अब ये देखे रहें ये सवेंटिन जाली के होने के बाद में यहाँ पर हमने बाजू के लिए और फ्रंट के लिए और बैक के लिए फंदे जो हैं वो अलग करने हैं ये देखे हमारा ये सिक्स्टी फंद है ये फ्रंट में ये बना हुआ है इतना और बैक का ये सिक्स्टी फंदा और इन दोनों को हम एक साथ बुनेंगे ये हमने बाजू के लिए फंदे निकाल देने हैं यह देखे बाजू के लिए हमने कहा से कहा तक फंदे लिये हैं, यह जो सामने से बढ़ा हुआ था फंदा, इसमें से 1, 2, 3, 4, 5, यह 6 फंदा हमने इधर डिजाइन का लिया है, यह देखे इधर से, इधर का यह 6 फंदा, बाकि इधर यह डिजाइन बुन रहा है, इसको तो ऐ प्सक्र्शार जो प्सक्राइस तो लिए जो खुरसन है टो यहां पर ड़ाल प्सक्राइट है व्क भांप da है लिए हाए बीसन फ़्शोर नियुक्तिन लिए है इसने आपने कर लेना है और सफ जो फिर इपर इधर टें चाइन होगी होगया प्रकद्षी या यहां पर extra हमने सामने तरफ से इधर बाजू तरफ कट लिया है अब इसको बाजू को हमने अलग बुनना है और यह front वाले को और back वाले को एक साथ मिला के बुन लेना है इसको देखे फिर उसके बाद दिखाते हैं आपको बुन के यह देखे फिर हमने पिछले सलाई में design बन बनाना है इस पर पूरी design जो है ऐसी सीधा बुन दे जाएंगे बस यह ध्यान रखने है एक बार हमने design बनाना है और एक बार हमने पूरी इसलाई प्लेन ही बुन लेनी है जैसे हमाला जो फंदा है वैसे ही यह देखे अब यह दो फंदा उल्टा आगे इसको उल्टा बुन लेंगे यह देखें यहां पर यह 60 फंदे और यह back side से बराबर यह दोनों तरफ फंदे 60-60 फंदे हैं यहां पर यह पूरा फंदा 45 और इधर यह 45 फंदे हैं यह फ्रंट साइड से है यह दिलुक देखिए और इसका बैक साइड देखिए यह दिखिए ऐसे है जैसा हमें स्वाटर में दिख रहा है ऐसे करके है इसको आप हमने इस वाले को दोनों को एक साथ मिला के बुन लेना है और बाजियों हमने अलग से बुन लेना है इसको आप चाहे एक चार सलाईयों में बुन लेजे या दो सलाईयों में करके इसको अलग अलग और इसको अलग और इसको अलग ऐसे करके बुन लेना है इसको दो सलाईयों में बुन लेजे और इसको आप जैसे मन करें अगर आपको बीच में अगर खुला नहीं रखना है साइट में तो आप इसको चार्ज सलाईओ पर करके राउंड में ऐसे करके पूरा बुन सकती है बीच में ये डिजाइन सिर्फ बनाना होगा बाकी इधर ये प्लेन ही बुनना है इधर तो प्लेन बुनना ही है बैक साइड में बस ये डिजाइन बनता जाएगा नीचे तक फिर देखे आगे आपको बना के दिखाएंगे ये देखे फ्रेंस हम यहाँ पर राउंड करके हमने ये सलाई करके यहाँ पर बुन लिया है ये देखे चारो सलाई से हमने यहाँ तक के नीचे तक के बुन के ये बॉर्डर बना लिया है उसके बाद हमने यहाँ पर ये बाजु बुना हुआ है जो कि यहाँ पर हमने ये जो था ये सभी फंदों को 45 फंद जो यह थे इसको हमने सलाई में उठा लिया है इसके बाद देखे कैसे बनाएंगे इसको यहblem से यहाँ पर हमने यह बुन ने से पहले धागा लगाएंगे तो यहाँ पर हमने इस चार फंद यहाँ पर पहले उठा लेंगे जिसे कि थोड़ा से यहाँ इसकी चोड़ाई बढ़ जाएगी यह देखे ऐसे करके हमने यह फंदे उठा लेने हैं यह दो फंदा होगे यह तीसरा फंदा होगे और यहां यह चोड़ा फंदा मुठा लेंगे इसके बार इधर यह चीधा बुनेंगे अब यहां से देखे हमारा यह डिजाइन यहां तक बन रहा था यह डिजाइन जो है यहां तक यह बन रहा था इसके बाद हमने इधर हमने उल्टा फंदा नहीं बनाया तो यहां पर हम यह दो फंदा उल्टा बुनेंगे जिसके डिजाइन इधर से भी अलग से दिखाए दे अब यह दो फंदा हम पहले उल्टा बुनेंगे उसके बाद इधर जो फंदा हमना डिजाइन जैसा बन रहा था हम इसा बुनेंगे एक डिजाइन में यहां पर यह तीन जैलिया बनानी है तो यह देखे दो बन चुका है अब यह तीसरा बनेंगा यहां पर यह ऐसे यह बन रहा है एक दो यह देखे एक दो अब यह तीसरा बनेगा यह देखे तीसरी जाली यह बनने के बाद में यह पर बीच में यह पांच फंदे बुनने हैं यह तीसरी जाली यह बन जाएगे फिर यह बीच के पांच फंदे बुनने हैं कि उसके बाद फिर से हमने जाली बनाने हैं इस फंदे के आगल वगल में कि अब यहां पर यह तीन फंदे को घटा देंगे एक सांथ में कि यह दो फंदा यह उल्टा है इसको उल्टा भूल लेंगे बाकी दर सभी फंदों को सिधा ही बुन लेना है यहां पर भी हमने चार फंदे उठा लिये हैं इधर चार फंदे हमने यह उठाया था और इधर भी हमने यह चार फंदा उठा लिया है इसको अभी इसके बाद अभी बुनते जाएंगे इधर सह उल्टा भूलना है बैक साइड से पूरी सलाह हमने उल्टी भूलनी है यहां पर यह दो सीधा फंदा इसको इसको और यहां पर यह दो फंदा सीधा इसको सीधा बुनेंगे बाकि यह सब उल्टा पंदा और इधर कभी ऐसे उल्टा करके बुन लेना है यह देखे फ्रेंस हमारा यह बाजू भी कम्प्लीट हो चुका है बुन के यह देखे इंच के हिसाब से यह स्वेटर कितना लंबा बुना है यह देखे 14 इंच के लगभग यह बन चु यहां पर यह 8 इंच तक बना है दोनों तरफ से और यहां पर यह देखे हमने यहां पर 4-4 फंदे बढ़ाने के बाद से यहां पर 4-4 सलायों के बाद 2 एक फंदा इधर और एक फंदा इधर ऐसे करके बुनने में एक फंदा यहां और एक फंदा यहां इसे करके हम बढ़ात दोटरोज दोच दोटरोज devi दोच घटाना शुरू किया यहां तक जो कि हमने 10 फंद यहां से यहां तक घटा दिये हैं यहां पर एक फंद इधार और एक फंद इधार ऐसे करके घटाते घटाते यहां तक हमारा यह 10 फंद घट गया है तो हमारा यहां पर 59 फंद जो बन गया था अब यहां तक घटाके 49 फंद दस फंद हमारे घट ग बचे थे और ये 45 फंदे का ये हमारा बॉर्डर बूना हुआ है तो हमने एक ही सलाई में 4 फंदे घटाए हैं यहाँ पर उसके बाद से हमने ये बॉर्डर बून लिया है यहाँ पर 45 फंदों का यह बॉर्डर है ज्यादा पतला भी छोटा नहीं करेंगे क्योंकि बच्चों को यहाँ में गुसाने में भी दिक्कत होती है उसके बाद हमने यहाँ से हाँ अके सिल लेना है जैसा हमने इसमें सिला हुआ है यह देखे ऐसे करके बस इसको सिलके कप्लीट कर लेंगे यह देखे यह इसके फ्रंट साइड का लुक है यह पहने पर बहुत ही सुन्दर लगता है बच्चों पे थैंक्यू फ्रेंट्स आपको वीडियो देखने के लिए यहाँ पर इसको जो यह है धागा इसको यहाँ पे स्टिच कर देंगे और इसको अंदर कर देंगे धागे को थैंक्यू फ्रेंट्स आपको वीडियो देखने के लिए प्रेंट्स आपको वीडियो देखने के लिए जुटिच कर देंगे